Hello friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए कोंकण की फेमस वाल की सब्जी की रेसिपी लाई हूँ। इसे पावटा भी कहते हैं, मराठी में इसे वाल की सब्जी या vaalachya birdyachi bhaji भी कहते हैं। इन वाल के दानों को स्प्राउटेड करके इनकी सब्जी बनाई जाती है। ज़्यादातर बारिश के सीज़न में ये बहुत खाई जाती है। तो चलिए बनाते हैं वाल की सब्जी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि ऐसे ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक कप वाल के दानों को कल रात में पानी में भिगो कर रख दिया था। ये देखिए, मैं आपको ड्राई वाल के दाने दिखा देती हूँ। ये इस तरीके के वाल के दाने होते हैं। ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाते हैं। इन्हें पावटा भी कहते हैं। इसी प्रकार के लाल दाने भी होते हैं, उन्हें कड़वे वाल कहते हैं। वो भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। पर आज हम इन सफ़ेद दानों की सब्जी बनाएंगे। ये देखिए, मैंने पूरी रात इन्हें पानी में भिगो दिया था। आप देख सकते हैं ये फूल कर एकदम डबल हो गए हैं। अब हम इन्हें पानी से निकाल लेंगे। हमें इन दानों को स्प्राउटेड करना है। ये देखिए, इसीलिए मैंने एक जालीदार बर्तन में इन दानों को निकाल लिया है और इसके नीचे एक बाउल रख दिया है। इस तरीके से हम दानों को अच्छे तरीके से फैला देंगे। इसके बाद इसके ऊपर एक सूती कपड़ा ढक देंगे। ये सूती कपड़ा गीला होना चाहिए। ये सूती कपड़े को हमने अच्छी तरीके से गीला कर दिया है। आप किसी भी सूती कपड़े से इन्हें अच्छी तरीके से ढक दीजिए। अब हम इन्हें 10 से 12 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। अगर आप चाहे तो बीच-बीच में इस कपड़े को गीला कर सकते हैं। ये देखिए, 12 घंटे बाद हम खोल कर देखेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं 12 घंटे बाद इनमें बहुत ही अच्छी तरीके से स्प्राउट आ चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे से हमारे वाल अंकुरित हो गए हैं। अब हम इन्हें छील कर इनकी सब्जी बनाएं। ये देखिए, वाल के दानों को मैंने एक पतीले में डाल दिया है। इसमें मैंने पानी भी डाल दिया है। पानी डालने से इनके छिलके बड़ी ही आसानी से निकल जाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हाथों में हम दाने लेंगे और एक दाना लेकर हम पीछे की साइड से इसे हल्का सा पुश करेंगे। तो ये देखिए, बड़ी ही आसानी से ये दाने निकल जाते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से इनके छिलके निकल जाते हैं। इसी तरीके से हमने सारे दानों को छील लेना है। ये देखिए, सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए एक टमाटर बारीक कटा हुआ, एक प्याज बारीक कटा हुआ, एक आलू अच्छे से धोकर मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये देखिए, मैंने वाल के दानों को अच्छी तरीके से छील लिया है। ये थोड़े ज़्यादा थे तो मैंने इसमें से थोड़े से रख लिए हैं। एक टुकड़ा इमली का मैंने पानी में भिगो दिया है, इसका हम पल्प निकालेंगे। ये देखिए, इसमें मसाला पीसने के लिए मैंने लिया है दो हरी मिर्च, 10-12 लहसुन की कलियां, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक कप ताज़ा नारियल ग्रेट किया हुआ, अगर आपके पास नहीं है तो आप सूखा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और ताज़ा फ्रेश हरा धनिया। हम इन सारी चीज़ों को मिलाकर मिक्सर में अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए, मिक्सी के जार में हम इन सारी चीज़ों को डाल देंगे और इसका एक अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इसका एक अच्छे से पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम इसकी सब्जी बनाते हैं। ये देखिए, एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल डाला है। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई। राई को अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ प्याज। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। प्याज को हमें हल्का गुलाबी कलर आने तक अच्छे से भून लेना है। ये देखिए, इसी के साथ हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता। वाल की सब्जी में कड़ी पत्ता बेहद ही ज़रूरी होता है। इससे हमारी वाल की सब्जी बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनती है। पर अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, हमने प्याज को अच्छे तरीके से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पिसा हुआ हरा मसाला। ये देखिए, हमने जो हरा मसाला पीस कर तैयार कर लिया है, हम इसे इसमें डाल देंगे और इसे हम अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, इसी तरीके से अच्छे से चलाते हुए हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। इसी के साथ हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे। ये देखिए, टमाटर डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारे मसाले का कलर चेंज होने लगा है और हमारा मसाला भी अच्छे से फ्राई होने लगा है। ये देखिए, आप देख सकते हैं टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और हमारा मसाला भी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। आखिरी में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच शक्कर। हम ये कोंकणी स्टाइल से बना रहे हैं तो इसमें शक्कर ज़रूर होती है क्योंकि वाल की सब्ज़ी खट्टी मीठी होती है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इन्हें एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं एक मिनट बाद हमारे मसालों का कलर बहुत ही अच्छा आया है और हमारे मसाले भी भून चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे छीले हुए वाल के दाने। इसी के साथ हम आलू भी डाल देंगे। अगर आप आलू नहीं डालना चाहते तो आप सिर्फ वाल के दानों की सब्जी बना सकते हैं। हम इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैं इसमें डालूँगी दो ग्लास पानी। ये आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जितनी भी ग्रेवी आपको गाढ़ी या पतली रखनी है, उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिए। हम इसे एक बार अच्छे से उबाल लेंगे। ये देखिए, हमारी सब्ज़ी उबलने लगी है। हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। ये देखिए, पाँच मिनट के बाद हम चेक करेंगे। ये देखिए, हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी तरीके से पक गई है और इसकी ग्रेवी भी परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है। हमें इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, नहीं तो ये दाने पककर फूट जाते हैं। ये देखिए, हमारा आलू भी बहुत ही अच्छी तरीके से पक गया है। अब हम आखिरी में इसमें डालेंगे दो चम्मच इमली का पल्प। ये हम आखिरी में डालते हैं, नहीं तो अगर हम पहले डाल देंगे तो दाने और आलू पकने में टाइम लगेगा, इसलिए हम इसे आखिरी में डालेंगे। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे फिर से ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। ये देखिए, दो से तीन मिनट बाद हम फिर से इसे खोलकर चेक कर लेंगे। ये देखिए, हमारी सब्जी बहुत ही अच्छी तरीके से पक गई है। अब हम आखिरी में इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया। धनिया डालकर हम इसे एक बार और चला देंगे। ये देखिए, हमारी वाल की सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, हमारी कोंकण की फेमस पारंपरिक वाल की सब्जी बनकर तैयार है। हम इसे बिरडे की सब्जी भी कहते हैं। आप इसे चावल की रोटी, गेहूँ की रोटी या चावल के साथ बड़े ही मज़े लेकर खा सकते हैं। ये हमारी खट्टी मीठी तीखी वाल की सब्जी बनकर तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.